हाय फ्रेंड्स, मैं सुनीता भाई ब्रिलियंट Abacus Academy के इस यूट्यूब चैनल में आप सबका स्वागत करती हूँ। हमने देखा है 15 नंबर के वीडियो में लेस के बिग फार्मूलाज। उस फार्मूलाज में हमने देखा less nine, less eight, less seven, less six and less five. उम्मीद है आप सबने वो फार्मूले सब लर्न किए होंगे जो जो हमने सिखाए हैं एडिशन के small and big formulas, less के बिग फार्मूलाज फाइव तक। तो आज इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं लेस के जो बाकी फार्मूलाज हैं, less four, less three, less two and less one. आपको ये वीडियो आखिर तक देखना है ताकि आपको सारे फार्मूले अच्छी तरह से समझ में आए और आपकी अच्छी तरह से प्रैक्टिस होनी चाहिए। तो मेरी ये रिक्वेस्ट है कि ये वीडियो आपको आखिरी तक ज़रूर देखना है क्योंकि बहुत ही इम्पोर्टेंट। तो आज हम स्टार्ट करते हैं ये आज का वीडियो। यहाँ पे देखो फ्रेंड, हमने पिछले वीडियो में देखा लेस फाइव तक। अब ये बाकी फार्मूले बचे थे हमारे, लेस नाइन से शुरू होते हैं big formula, less nine, less eight, less seven, less six, less five, then less four, less three, less two, less one. यहाँ तक बिग फार्मूलाज रहते हैं Abacus में। तो ये आधे फार्मूले हमने पिछले वीडियो में देखे थे, सीखे थे। अब इस वीडियो में जो बाकी है लेस फोर से लेस वन तक ये फार्मूले मैं आपको सिखाऊंगी। तो यहाँ पे केयरफुली आपको यहाँ पे ध्यान देना है कि लेस फोर करने के लिए हमें क्या करना है, less four equals to less ten add six. Less four करने के लिए हम जो ये जो फोर का फ्रेंड है सिक्स, इसको ऐड करने वाले हैं और कॉम्बिनेशन को लेस करने वाले हैं। जैसा हमने पिछले वीडियो में सीखा आपको याद होगा, आपने फार्मूले लर्न भी किए होंगे। आप मुझे अभी फटाफट बता सकते हैं कि लेस थ्री का फार्मूला बोलो फिर। Less three equals to less ten add seven. यहाँ पे हमने सेवन को क्यों ऐड किया, क्योंकि थ्री का फ्रेंड था सेवन, हम कर रहे हैं लेस थ्री, लेस थ्री कर रहे हैं तो उसके फ्रेंड को ऐड करना पड़ेगा। तो यहाँ पे फार्मूला होगा less three equals to less ten add seven. यहाँ पे लेस टू का होगा less two equals to less ten add eight. यहाँ पे लेस वन का फार्मूला होगा less one equals to less ten add nine. ये हो गए सिंगल डिजिट के फार्मूले। अब यही फार्मूले हम डबल डिजिट कैसे बनाएंगे, देखो मैंने पहले भी बोला था कि फोर पे ज़ीरो, टेन पे ज़ीरो और सिक्स पे ज़ीरो हमने लगा दिया, तो ये होते हैं डबल डिजिट के फार्मूले। तो हम यहाँ पे देखो कैसे बनाते हैं, less forty equals to less hundred add sixty, less thirty equals to less hundred add seventy, less twenty equals to less hundred add eighty, less ten equals to less hundred add ninety. तो यहाँ पे हमने सिंगल डिजिट और डबल डिजिट दोनों फार्मूले रेडी किए हैं। अब देखते हैं ये Abacus पे कैसे यूज करने हैं। तो यहाँ पे हमें करना है लेस फोर।
लेस फोर करने के लिए ये फोर्टी हमारे Abacus पे है, हमें करना है लेस फोर। तो लेस फोर करने के लिए देखो फार्मूला क्या है, लेस टेन ऐड सिक्स। तो हम यहाँ पे करेंगे लेस टेन ऐड सिक्स। यहाँ पे सिक्स हमारे Abacus पे है और सिक्स में हमें करना है again less four. Again less four करना है तो यहाँ पे फाइव नीचे है, यहाँ पे अगेन लेस फोर करने के लिए हम लेस तीन लेस टेन ऐड सिक्स नहीं कर सकते, तो हमें क्या करना है फिर स्मॉल फार्मूला यूज करना है। तो फाइव नीचे है तो small formula add one less five, क्या करने के लिए, लेस फोर करने के लिए। लेस फोर के हम यहाँ पे दोनों फार्मूले सीखे अभी, दोनों फार्मूले यहाँ पे अप्लाई करके दिखाए मैंने। लेस फोर का पहले वाला लेस टेन ऐड सिक्स किया और then add one less five, यहाँ पे लेस फोर के दो फार्मूले यूज हो गए। आंसर है thirty two, thirty two is answer. Then less three का फार्मूला हम देखेंगे less ten add seven. Less ten add seven करने के लिए यहाँ पे हम कर रहे हैं लेस थ्री। लेस थ्री के लिए देखो less ten add seven, answer is twenty nine. Twenty nine is answer. Again हमें लेस थ्री करना है तो हम करेंगे डायरेक्टली, अगेन लेस थ्री करना है, अगेन लेस थ्री करना है तो यहाँ पे हम स्मॉल फार्मूला यूज करेंगे लेस थ्री का। देखो स्मॉल और बिग कौन सा फार्मूला कौन से टाइम पे यूज करना है ये मैं, ये मैं आपको बता रही हूँ। फाइव अगर नीचे है तो हमें लेस करते वक्त उसके फ्रेंड को ऐड करना है और फाइव को निकालना है। तो हम यहाँ पे लेस थ्री करना है तो थ्री का फ्रेंड कौन है, टू, फिर फार्मूला है ऐड टू लेस फाइव, तो यहाँ पे ट्वेंटी थ्री इज आंसर। यहाँ पे मैंने स्मॉल और बिग दोनों फार्मूले आपको यूज करके दिखाए। अब हम करते हैं लेस टू, डायरेक्टली होते हैं तो डायरेक्टली करते हैं। अगेन लेस टू हमें करना है तो अब नहीं कर सकते, तो अब हमें करना, करना पड़ेगा less ten add eight, big formula use करना पड़ेगा क्योंकि फाइव ऊपर है, तो हम यूज करेंगे less ten add eight. Then again हमें लेस टू करना है तो डायरेक्टली होता है, डायरेक्टली करेंगे, अगेन लेस टू डायरेक्टली करेंगे, अगेन लेस टू करना है तो यहाँ पे फाइव नीचे है। अब लेस टेन ऐड एट हम नहीं कर सकते तो हमें क्या करना है, स्मॉल फार्मूला यूज करना है। लेस टू करने के लिए टू का फ्रेंड था three, add three less five, answer is thirteen, thirteen is answer. पहले क्या देखना है हमें, डायरेक्टली होता है क्या, लेस टू डायरेक्टली होता है क्या, नहीं होता है। स्मॉल फ्रेंड से होता है क्या, नहीं होता है तो बिग फ्रेंड से। ऐसे हमें स्टेप बाय स्टेप जाना है। पहले देखना है कौन सा भी डिजिट अगर हमें ऐड या लेस करना है तो हमें क्या देखना है पहले कि डायरेक्टली होता है क्या, नहीं होता है तो स्मॉल फ्रेंड, नहीं होता है तो बिग फ्रेंड। तो इस मेथड से हमें यूज करना है। अब हम करते हैं less one, less one directly, less one directly, less one directly. Again less one करना है तो लेस टेन ऐड नाइन। ये लेस वन का फार्मूला देखो, less one equals to less ten add nine. One का फ्रेंड नाइन है इसलिए हमने नाइन को ऐड किया और कॉम्बिनेशन को लेस किया। Answer is nine. Then again less four हम करते हैं यहाँ पे, आंसर इज फाइव। फाइव में हमें करना है लेस वन। अब क्या कौन सा फार्मूला यूज होगा यहाँ पे, डायरेक्टली लेस वन होते हैं क्या, देखो नहीं होते हैं, तो स्मॉल फ्रेंड से वन का फ्रेंड कौन है स्मॉल फ्रेंड में, फोर। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, add four less five, add four less five, answer is four. यहाँ पे आंसर मिला हमें फोर। तो ये हमने देखा कि सिंगल डिजिट यूनिट प्लेस पे सिंगल डिजिट लेस के फार्मूले हम कैसे यूज करते हैं unit place and ten place पे। तो हम यहाँ पे आप क्या देखेंगे कि ten place and hundred place पे डबल डिजिट ये लेस के फार्मूले कैसे यूज करते हैं। तो यहाँ पे हमने लिया नाइन हंड्रेड, नाइन हंड्रेड हमने Abacus पे लिया और इसमें करना है हमें लेस फोर्टी। तो लेस फोर्टी के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, less hundred add sixty, less hundred add sixty, answer is eight hundred and sixty. यहाँ पे हमने क्या किया, लेस फोर्टी किया। अब लेस फिफ्टी करना है तो डायरेक्टली होता है, डायरेक्टली करेंगे। अब यहाँ पे हमें करना है लेस थर्टी, लेस थर्टी का formula less hundred add seventy, less hundred add seventy, यहाँ पे हमें आंसर मिला seven hundred and eighty. Then हमें करना है less twenty, less twenty directly होता है, किया। अब अगेन हमें लेस ट्वेंटी करना है तो यहाँ पे कौन सा फार्मूला यूज होगा फिर, small, add thirty less fifty, answer is seven hundred and forty. यहाँ पे आंसर क्या मिला हमें, सेवन हंड्रेड एंड फोर्टी। तो हमें करना है यहाँ पे लेस टेन, लेस टेन करना है, डायरेक्टली होता है डायरेक्टली किया, अगेन डायरेक्टली होता है, अगेन डायरेक्टली किया, अगेन डायरेक्टली होता है, अगेन डायरेक्टली किया, ये भी डायरेक्टली होता है। यहाँ पे हमें आंसर मिला सेवन हंड्रेड Abacus पे। अब अगेन हमें लेस टेन करना है, लेस टेन करने के लिए फार्मूला है लेस हंड्रेड ऐड नाइन्टी, तो हम यहाँ पे करेंगे लेस हंड्रेड ऐड नाइन्टी, तो आंसर हुआ six hundred ninety, six nine zero. यहाँ पे हमें आंसर मिला सिक्स नाइन ज़ीरो। तो हम यहाँ पे हमने देखा कि single digit and double digit कैसे हम यूनिट प्लेस, टेन प्लेस और ten place and hundred place पे यूज़ करेंगे। कौन से कंडीशन में कौन सा फार्मूला यूज़ करना है ये भी मैंने आपको बताया। कौन सा भी फार्मूला अगर ऐड करना है, लेस करना है तो आपको पहले ये देखना है कि पहले क्या करना होगा आपको, डायरेक्टली होता है क्या, उसके बाद स्मॉल फ्रेंड से होता है क्या, और उसके बाद बिग फ्रेंड से। ऐसे तीन, ये जो थ्री मेथड है, ऐसी ये जो थ्री मेथड है, इस थ्री मेथड से हमें जाना है तो हमें आपका आंसर जो आपको चाहिए वो मिल, मिलेगा, ज़रूर मिलेगा। तो उम्मीद है ये सब फार्मूले आपको समझ में आए होंगे सिंगल डिजिट। तो उम्मीद है ये सब फार्मूले आपको समझ में आए होंगे, single digit and double digit, addition and subtraction. तो ये वीडियो आपको कैसा लगा ये आपको कमेंट करके ज़रूर बताना है। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिएगा। देन इस चैनल पे आज आप अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी करना है और नेक्स्ट वीडियो के नोटिफिकेशन के लिए आपको बेल आइकॉन पे क्लिक भी करना है। मेरी ये रिक्वेस्ट है आपको कि आपको डेली फार्मूला राइटिंग करनी ही है, क्योंकि एडिशन और सब्ट्रैक्शन के बहुत सारे फार्मूले हमने सीखे, स्मॉल एंड बिग फार्मूलाज, ये सारे याद रखने के लिए राइटिंग और लर्न करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके आगे के जो फार्मूले हैं ये फार्मूले आपको तब भी समझ में आएंगे जब आप पिछले के सारे वीडियो देखोगे। जब तक समझ में नहीं आता है रिपीट रिपीट आपको वीडियो देखना है, आपकी कंसेप्ट क्लियर हो जाएगी और इसके बाद ही आगे के फार्मूले आपको समझ में आएंगे। तो ठीक है फिर दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक खुश रहो, मुस्कुराते रहो और Abacus के साथ खेलते रहो।